लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट सब्सक्राइब का। कर दो कर दो कर दो हमें अपना बिजनस और बढाने के लिए एक बड़ा प्लांट लगा देना चाहिए भाई सार पिंके के पापा के देहन के बाद से तो सारा बिजनस आप अकले ही देखते आ रहे हैं फिर भी आपकी राय लेना मैं ज़रूरी समझता हूँ मेरी राय में तो जल से जल सूरज और पिंकी के शादी कर देनी चाहिए राय तो मेरी भी यही है जैसे उनकी पड़ाए खतम हो जाती है हम पार्टनर से रिष्टेदार बन जाएंगे नमस्ते नमस्ते सेड़ जी नमस्ते नमस्ते आईए आईए बैठे कहिए कैसे तकलीफ की है सेड जी तकलीफ तो हम लोग आपको बार बार देते हैं इस बार हम बे सारा ओरतों के लिए नारी निकेतन की स्थापना करने जा रहे हैं हाँ ये तो बड़ा नेक काम है शुकला जी कल किसी को भी ऑफिस में भेज कर एक लाक रुपे का चेक ले जाएंगे हमें है आपसे यही उमीद थी बहुत-बहुत धन्यवाद अब आग्या दीजिए नमस्ते नमस्ते अंकल आज मैं चुपने ही रहूंगी आप दोनों के सामने सूरज के कारणा में सुना कर ही दम लूंगी पिंकी तुम्हें तो हमेशा सूरज से शिकायत ही रहती है अरे वहन जी शिकायत वही रहती है जहां प्यार होता है क्यों पिंकी मैं आपको ये बताने आई हूँ कि सूरज आजकल कॉलेज में खतरनाक ड्रक्स रैकेट के खिलाफ मुवेंट चला रहा है ड्रक्स रैकेट सूरज हिम्बत है तो सामने आ ओ सामने चिलाओ मट्टोनी सूरज तुम्हारे सर पर खड़ा है अब इस तॉलज में वही होगा जो मैं चाहूँगा तॉरी कुलाओ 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 सब्सक्राइब प्रिंसपल साप कोई कुछूर नहीं है साब, कोई कुछूर नहीं है साब, ये टोनी है ना, ये टोनी है ना, हम दोने को माले की धंकी देता है साब कि सपने में ढzlich एक करते हैं," पीटकशन dog Alabama," में तुम थे रवाद में लग मेरे इनांए से वड़को, लिनांग आपर मोई सपने तुम हमारी आन हान, हमारा हैद रसमाज में और में इसमाज में अमारी एक मर्यादा है, में हमारा, वन्याभाद थाट है जिनकी नदरें हमारे सामने जमीन से उपर नहीं उठी थी, वही हमसे आखे मिला कर कहते हैं कि आपका बेटा, गुंडे मवालियों की तरह दंगा फसाद करता फिरता है, तब हमारा सर शर्म से जुग जाता है, मगर डैड उसे रोकना बहुत जरूरी था, वो कमीना कॉलेज मे जहर सप्लाइ करता है, तुमने क्या ठेका ले रखा है, अब अगर इस तरह की बाते हमारे कानों में पढ़ी, तो हम तुमारा कॉलेज जनाबन करा देंगे, क्यों खामखा अपने बेटे को डागते हो भाई साब, जब मैंने ये सुना, कि सूरज ने अपनी जान पर खेलकर ड्रग बेचने वालों को गिरफतार करवाया है, तो मेरा सर फक्र से उचा हो गया, बैंजी आप नहीं जानती कितने खतरनाक होते हैं इसे लोग, यही तो मैं इसे समझाती हूं अंकल, मगर यह मेरी सुनता ही नहीं, बेटे, अब अगर यह तुम्हारी बात न माने, तो हमस चलिए, सुना सूरज, अंकल ने क्या कहा, आज के बाद तुम्हारी बागडोर मेरे हाथ में है, अब अगर जनाब ने मेरी नजरों से दूर होने की कोशिश की, तो यूँ खीच लूँगी, क्या बच बना है पिंकी, देखो, मेरा मूठ बिलकुल खराब है, तुम मेरे रा पका है ना, नहीं, क्या, एक तो ते लिए मैने प्रोग्राम बनाया और तु कहता है कि नहीं जाएगा, रुख जा, अंकल से कहती हूँ, फिर देखती हूँ कैसे नहीं चलता है, अच्छा बाबाद चलता हूँ, कम से कम बार बार डाइडी की धंकी तो मत दिया गर, इसी से झाल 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 कर दो कर दो कि अपने ए तो पुछनी है क्यों गुरू क्या देख रहे हो उन तितली ओपो तितली नहीं है परी बोल परी परी कौंची परी वो सफीड ड्रेस में देख रहा है हाँ गुरू बाकी पठाका है पठाका लेकिन पठाकर दिखाओ तो जानू दोस्त काम थोड़ा मुश्किल है लेकिन मैंने विहार कभी न मेरा नाम सूरज है जिस किसी पर पढ़ता हूँ न तो इल्ला करी छोड़ता हूँ कितना खुश नसीब है ये गुलाब जो आपके इतना करीब है काश मैं भी एक गुलाब होता हूँ इजाज़त हो तो एक फूल मैं भी लगा दूँ सूरत देखी है इने में हो तो रोजी देखता हूँ मैडम लेकिन उसमें आप ही की शकल नजर आती है आज के बार मेरी सूरत नहीं सिर्फ उंगलियों के निशान नजर आएंगे मैडम इतने खुब्सूरत हाथ थपड़ मारने के लिए नहीं बलकि चुमने के लिए होते हैं यू इडियाट पागल दीवाना आशिक आवारा मैं तेरे लिए कवारा हूँ मैं तेरे लिए कवारा हूँ पागल हूँ दीवारा हूँ कर दो कर दो कर दो पागल तो पागल लड़की दिवानी सपनों की रानी क्यों मुझे को सरपाती है लड़की दिवानी सपनों की रानी क्यों मुझे को सरपाती है जाने तमना ऐसी अदास दिल मेरा खरकाती है आखे न दिजा मेरी बाहों में आजा सीने से लगा मुझे पलकों में बसा तेरी कलियों का पंचारा हूँ पागल हूँ दिवाना हूँ आशिक हूँ आवारा हूँ मैं तेरे लिए कवारा हूँ पागल हूँ दिवाना हूँ करम तेरी कि वेशिक है कर दो कि अदास रेख्स कर्सक मिमें दो पीचे पढ़ा हूं कभ से खड़ा हूं क्यों मेरी जान जलाती है इस दिल पर पे जपनी जिगर पे नजरों से तीर चलाती है ठोबू, छोड़ा ना अरे पीछे पड़ा हूं कप से खड़ा हूं क्यों मेरी जान चलाती है इस दिल वर पे जखम जिगर पे नजरों से तीर चलाती है चिकनी जगल सा दिर दिर चब तेरे यका दम कहीं जाए ना फिसल ऐसी अदाओ कवारा हूं पागल हूं दिवाना हूं आशित हूं आवारा हूं मैं तेरे लिए कवारा हूं मैं तेरे लिए कवारा हूं पागल हूं दिवाना हूं कर दो सिंग पड़िया ताइं है कि या में शक्ति कबूर के उलाद शुकरिया को चेले तो वो भी कड़ाट सिंग और हवल्दार नर्व जिंक के सामने लेचल सस्रा के थनवा में वहां जाके मजा चखाई अब बेटा वहां चल ऐसे पड़ेंगी ऐसे पड़ेंगी कि लड़क लेकिन भाई साब मैं लड़की को कहा छेड़ रहा है तो और भी बुरी बात है तुम जुआन पठ्थे हो अगर लड़की को नहीं छेड़ोगे तो फर धंदा मंदा हो जाएगा नरण सिंग भूल हो गई सार देखो प्यारे कतल कर दो डाका डाल दो पर लड़की को छेड़ने का एक हजार पड़ता है तुम अच्छे हो शकल से शेरीव हो छेसो में फैसला करते हो भाई साब छेसो तो नहीं है तीनसो में फैसला कर लोगा इस ससरा मॉल मुलाई करता है लेचालई का सनवामा देखिया वल्दा साब यह मुझे छेड़ नहीं रहे थे हम दोनों दोस्त हैं और यहां पिकनिक मनाने आये हैं तो और बुरी बात है माल आ रहा था माल आसे चला गया कड़किंग मुहुरत ही कराब है का चला थैंक यू अगर इससे तुम यह समझने लगे हो कि मैं तुम से प्यार कर कि मेरी बात से सुरा मैं कल शाम को तुम्हारा इतजार करूगा रात भर में सो नहीं सका केरन हर पल तुम्हारा ही खयाल दामन्था में हुए था आखों में बस तुम ही तुम थी इतना प्यार है मुझ से यह पूछना है तो मेरे दिल की धरकनों से पूछो जो रात भर तुम्हारे नामकी धंगुनाती रही है मेरा भी यह हाल है जब तक तक तुम मेरे जीवन में नहीं आय थे सूरज मैं सिफ नाम की किरन थी तुम्हारे प्यारने उसमें रौष्णी भर दी सच किरन मैं तो सोच भी नहीं सकता था कि नसीब हम दोनों को एक दूसरे के इतना करीब लाएगा अब तो तुम ही मेरी मुहपत हो और तुम ही मेरा नसीबा कर्घ मेरा पhluk करेंगा वो देखो सुरज, क्या लिखा है? वन प्लस वन इस उकल टू वन? हाँ, तो ठीक है. लगता है हमारी तरह किसी प्यार करने वाले ने लिखा होगा. मगर ये कौन से मैथमेटिक्स है? तुम नहीं जानती? हाँ. अरे, वरी सिंपल देखो, मैं तुम्हें समझाता हूँ. एक तुम और एक मैं. अब अगर हम तोनों मिल जाएं, तो क्या हो जाता है? वन. इसका मतलब है वन प्लस वन इकॉल्स तू? वन. फैंटास्टिक! दिस इस दे माथमाटिक्स अव लव. हुल सुरेच. इतने दिन कैसे बीथ गय के रंग, कुछ पता ही नहीं चला. कब सुबा होती है, कब शाम? शाम? हाँ. ओ मैंगाट! बहुत देर हो गई. मैं चलती हूँ. इतनी जल्दी? देर से पहुंचूंगी, तो मैं तुन डांटे की. कर फेर आउंगी. और तब तक मैं कैसे रह पाऊंगा? मेरे प्यार की, इस खुश्पू के साथ. तो गुरू, तुमने इसे पढ़ा ही लिया. वाके ही उस्ताद हो, यार. नहीं दोस्त, ये उस्तादी नहीं. ये सच्चा प्यार है. दरसल मैं उसे अपने दिल की गहराईयों से चाहने लगाऊं, यार. लेकिन तुम्हारी शादी तो पिंकी के साथ होने वाली है, यार. वो तो डैडी की जबर्दस्ती है. किरन को मिलने के बाद, मैं किसी और लड़की के बारे में सोच भी नहीं सकता. उसे पानी के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ, कुछ भी. एक मैं और एक तू, दोनों मिले, एक हुए. दीवारों का ये हाल है, तो दिल का क्या होगा? कौन है वो जिसने वन प्लस वन का ये हिसाब सिखाया है? उसका नाम सूरज है, बंबे से कॉलेज चूर पर आया है. ओहो, तब बंबई का बाबू है, जरा संबल करें ना, बंबई के लड़के गले एक लड़के से लगते हैं, देखते हैं दूसरी के तरफ और सोचते हैं तीसरी के बारे में. सब एक जैसे नहीं होते, मुझे सूरज पर पूरा यकीन है, दुनिया बदल सकती है, लेकिन सूरज कभी नहीं बदल सकता. किरन! किरन, ये किरन कौन है? किरन, किरन यानि के तुम? मैं? हाँ बाबा, मैं सूरज और तुम मेरी किरन? हाँ, हो तो है. तुम सूरज और मैं तुम्हारी किरन. मगर तुम यहां क्या कर रहे हो? वो मैं. इंतजार. इंतजार? किसका? तुम्हारा. तुम्हें कैसे मालम क्यान? पागल, दिल को दिल से रा होती है न? ओ, तो ये कहना था न? हाँ. किसके लिए है? मेरे लिए न? नाचरली तुम्हारे लिए है. तो फिर मेरे बालों में लगाओ. क्या हो? क्या हुआ? कुछ भी न? कुछ कैसे नहीं? तुम्हें हम न जाने कहा का ढूंड रहे हैं? तुम यहां प्यार की चोच लड़ा रहे हो? चलते हैं, चलते हैं. हम सब जा रहे हैं लव स्पॉट पर. तुम भी अपने दोस्तों को लेकर वहीं पर पहुंच जाना. ठीक है? ओके. बाबाई. बाई. किरन! किरन, मेरी बात तो सुनो. किरन, रुप जाओ किरन. किरन, किरन. किरन, मेरी बात तो सुनो. अब भी कुछ सुन्दे को बाखी रह गया है क्या? तुम्हारे जूटे प्यार का पर्दा उठ चुका है. तुमने मेरे साथ विश्वास कात किया है. बेवफाई की है. मैं तुमे कभी माफ नहीं करूगी. I hate you. I hate you. हुआ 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 मैं बेवफा नहीं हो, कैसे तुझे बताओ। मैं बेवफा नहीं हो, कैसे तुझे बताओ। अपसाना देबसी कर, कैसे तुझे सुनाओ मैं बेवपा नहीं हूँ, कैसे तुझे बताओ एक बेवपा से मैंने उम्मीदे वपा की थी मैं ना समझ थी यारग, मैंने ये खता की थी इस बेवपा से मैंने उम्मीदे वपा की थी आ तैव्ण रयक्ति थी तुझे यजिस मैंने नहीं हूँ, तुझे तुझे वे लुझे तुझे भिए तुझे को पता नहीं है तुने ये क्या कहा है तुझे को पता नहीं है तुने ये क्या कहा है मजबूरियों को मेरी तुने जबा कहा है जखनी है दिल की धड़कन कैसे तुझे दिखाओ मैं बेवफा नहीं हूँ कैसे तुझे बताओ अफसाना बेहसी का कैसे तुझे सुनाओ मैं बेवफा नहीं हूँ कैसे तुझे बताओ झाल कि जखनी हूँ कैसे जफसाना जब जजाए म मैं वाँक्ति वाँक्ति एव खना बेभदेशं हूच्छ भॉझे अजगे प्राफ तुझे परवफे उपनादेश्य के रिखने झाल कि लियना बेपनार मैं अःफ उन फिर फुझे उधाँ, विर फुझे झाल के शिए कैसे बताओं मुझे पे एहसान क्या किया है कैसे बताओं मुझे पे एहसान क्या किया है मेरी वफा के बजने आसो मुझे दिया है मेरे दिल में आज जाना मैं किसको चाहती थी इस बेवफा से मैंने उमीदे बखाती थी मैं ना समझ थी आरफ मैंने ये हकाती थी मैं बे वफा नहीं हो कैसे तुझे बताओं अफसाना बेवसी का कैसे तुझे सुनाओं मैं बे वफा नहीं हो कैसे तुझे बताओं किरन जी कहा है किरन उसकी घर से टेलिग्राम आया था वो सुबह की बस चंदनपूर चली गई सुनिये आपका नम सूरज है किरन ने आपके लिए लेटर दिया था थैंक यू किरन इसे वापस लोटा कर तुमने मेरे प्यार की सच्चाई पर शक किया है और मैं तुम्हारी का लटवेमी तूर करके ही रहूंगा बस बेटे अब तो एक ही इच्छा है अपनी लाडली के हाथ पिले होते वे देख सकूँ पता नहीं बेटे मौत इतना वक्त देती है कि नहीं ऐसा मत कहिए बाबुजी आपको कुछ नहीं होगा बेटी तुही तो मेरी एक जीने की आजस है वरना इस जिंदीक में रखा ही क्या है तेरी मा के देहंत के बाद मैंने तुछे मा बाप दोनों का प्यार दिया है बेटे जिंदीक में कभी किसी चीज की कमी महसूस नहीं होने दी यह सच्छे बेटे के आजकल घर के हाला ठीक नहीं है मकान तक गिरवी पड़ा हुआ है फिर भी मुझी यह खुशी बेटे के तो पढ़ ले गई है बस जिंदीकी में एक भूल हो गई बेटे जो तेरे लिए सो तेली मा ले आया बेटी किरान आई मा आओ बेटी आओ भाई आप पूछ रहे हैं आखे क्या फैसला किये तुमने फैसला तो मैंने कल ही सुना दिया था यह तुम्हारा आखरी फैसला है फैसले आखरी ही होते है मामा जी मैं मर जाओंगी मगर अपनी इज़त का सौधा कभी नहीं करूंगी आएंदा अगर आप लोगोंने मुझे वजबूर करने की कोशिश की तो मैं मिट्टी का तेल छिड़ा कर आग लगा लूगी समझे आप कि अगर आप कि अगर अगर कि सोचते क्या हो कि रन क्या माबाप अपनी आउलाद को इसलिए पालपोस कर बढ़ा करते हैं कि वक्ताने पर वो अपने पॉर्स से मूँ मोड़ ले क्या सिर्फ पचास हजार जैसी मामूली रकम के लिए तुम्हारा बाप एडियां रगर रगर के दम तोर दे क्या आपके अंसर जैसी भियाने बीमारी से बचानी के लिए तुम इतने सी कुर्बानी भी ने दे सकती एक तरब तुम्हारे बाप पिसे सकती मौत है और दूसरी तरब जंदगी पैसला करो तुम्हें बाप की मौत चाहिए या जिंदगी मौत या जंदगी मौत या जंदगी नाई माँ बेटी मामाजी से कहिए रूप्यों का बंदबस करें पापुशी का इलाज जरूर होगा क्यों देखा आ गई न लड़की जाल में मैं तो पहले ही कहता था शरीफ लड़कियां इतनी आसानी से मानती तो है नहीं इसलिए मैंने टीवी की वजाए कैंसर जैसी खतरनात किसम की बीमारी की रिपोर्ट बनवाई अरे तुम्हारे तो दिमा का जवाब नहीं जवाब तो तब देखना जब हमारे हाथों में पच्यास हजार के करारे करारे नोट आएंगे हाई दया पच्चास हजार पच्चास हजार हैं गिन लो इसमें गिनने की क्या बात है मैनियर सहब दो नमबर के सारे थंदे एक नमबर के होते हैं अच्छा वेटी मैं चलता हूँ जगो जे इसे पूनें की कमरे में ले जाओ कह देना के नहीं है और यहां के सारे नियम समझा दे डरो मत रानी मुझे तेजा कहते यहां के सारे फूल मेरे इस कांटे की छाया में रहते और एक बात याद रखना अगर तुम्हारी वजह से मेरे धंदे को कोई भी नुकसान हुआ तो मैं तुम्हे ऊपर से छेन छोटा कर दूँगा और उभी खर छोटा इस ताइम समझे ले जाओ इसको चला पूनम जी इसे राज बाबुने बेजा अच्छा तू जा ठीक है क्या नाम है तेरा? किरन बड़ी प्यार से माब अपने नाम रखा होगा किरन सोचा होगा जहाँ जाएगी पेटी उजाला कर देगी मगर किसे मालूम किरन के मुकदर में अंधिरा भी हो सकता है चला मेरे साथ था चल Excuse me जी भाई सब किरन त्रिवीती का घर कौन सा है? वो सामने कौन जी मैं किरन का दोस्त हूँ मगर आप मैं मैं उसका बदनसीब बाप हूँ बेटे है किरन का है? उसे उसकी सोटेली मा और मामा ने धूल महल में बेश दिया और मुझे इस हाल में छोड़के दंजाने कहां चले गए अरे बाबुजी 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 आपकी तविय तो बहुत खराब है आपको फॉरन अस्पिताल ले जाना होगा आए अंकल पिंकी बेटे थोड़ा नाश्ता कर लो मैं यह नाश्ता करने नहीं आप से जगड़ा करने आई हूँ तब तो थोड़ा रुख जाओ क्यूंके नाश्ता करने के बाद मुझे जगड़ा करने वाले अच्छे लगते आप भी कैसे डैड हैं अंकल जो अपने बेटे की कुछ खाबर ही नहीं रखते पता है कितने दिनों से लहर सब गाइब है पेटे तुम तो उसकी आदर जानती हो बिना बताए घर से गायब हो जाता है और जब साहर सपाटे से उसका दिल भर जाता है तब वापस आ जाता है पर तुम विकर मत करो अब की बार आ जाए ना तो तुम दोने की शादी करवा देंगे अब तो खुश किरन मुझ np मुझसे यह नहीं होगा मैं यह सब नहीं कर पाऊंगी मैं यह सब नहीं कर पाऊंगी तो मत किरन तेरे यह आँसु तखदीर का लिखा नहें मिटा सकते यह आंके हर लड़की को खालात से समझधा करना ही पड़ता है क्या-क्या सपने सजाए थे इन आखों में दीदी पगली, पहली बात तो ये है कि गरीब की लड़की को सपने सजाने का को अधिकार नहीं और अगर सजा भी लिए तो उन्हें तूटते हुए देखने को तयार रहना चाहिए काओ कि इससे पहले मुझे महत आ जाती तू क्या समझती है, हम सब यहां जिन्दा है नहीं, लाश से भी बत्तर है हमारी जिन्दकी क्योंकि लाश तो चिता पर जल कर भी मुक्ती पा जाती है लेकिन हमें, हमें तो वो भी नहीं मिलती हर रात फूलों की सेज पर चलती है हम न जीप आती हैं न मर पाती है आंसु पोच लो किरन यहां रोने वाली लड़कियों से कस्टमर नाराज हो जाता है और कस्टमर के नाराज होने का मतलब है पीठ पर जालिम तेजा के हंटरों की निशान हरामजादी, ग्राह को नाराज करती है यहां धंदा हो थे, नखरा नहीं आएंदा अगर शिकायत मिली ना तो चमरी उधेर के रख दूगा समझे बस, ग्राह को क्याने का टेम हो गया दिन लेजाज को तेजा भाई, तुम्हारे हैं लड़कियों को तो जवाँ भी नहीं, एक से बढ़कर एक हैं लड़किया नहीं सेड़ जी, फूल कहिए फूल, इन में से जो भी फूल हमारे ग्राहकों के नसीब में आता है वो अपनी पूरी खुश्मूल उठाता है जानते हैं भाई, इसलिए तो हमें आते हैं, आज तक शिकायत का मौका ही नहीं मिला आयो, पराम को तो शिकायत हाए ना जी शिकायत? किस बात की? आयो, तुम द्यार करेगा जी, तो मेरो बगर फूल इसमें घर जाना पड़ेंगा जी फूल दो, राजबभू ये लीजे, सेड जी जाए उठाये फूल आयो, ब्यूटिफुल है आयो, आयो, जल्दी जलाजी आयो, आमा तु मेरो को आग बारा, मेरा दिलो का पारा मै तरे को खिलाओंगा जुवारा आज मेरा सारा माल तु मारा, एक बारा आना आज तो बहनी बहुत अची हुहे राजबभू Hello, young man नए लगते हो बोलो क्या चाहिए किरन ओए बबुआ यहाँ ना चंदा की चांदनी मिलेगी और ना ही सूरज की किरन यहाँ पर सिर्फूल मिलेंगे फूल चमपा चमेली गुलाब सूरज मुखी बोलो कौन सा फूल चाहिए देखो मैं जानता हूं किरन यही है वो रही उसकी तस्वीर देखो मिस्टर जिसे तुम किरन कह रहे हो ना वो हमारे यहाँ थाली में रखा हूँ एक फूल है अच्छे ग्राह की तरह अपने पसंद का फूल चुन लो दस हजार रुपए रखो और कमरे में चले जाए आगे तुमारी किस पा देखो अगर तुम लोगों ने मुझे किरन से मिलने नहीं दिया तो मैं पुलिस को बला दुआ ओए पपुआ यह पुलिस की धंके किसी और को देना क्योंके पुलिस हमारे पॉकेट मा रहती है ज्यादा फटफ़ाने की कोशिश की ना उसे चेन छोड़ा कर दूँगा कर चुटा स्टाइल मा का देखो मिस्टर यह बच्पना छोड़ो और जाकर फूल चुन दो जाए चगो जी इसे गुलाब के कमरे में ले जाओ वाकए दोस्त तुमारी किसमत आज जोरो पर है झारे आप तुम अख्षी रात खुश्बू लूटना क्योंकि जिससे मिलने आयोना कुषु.. गुलाब.. फोजी का नाम है ये लो गुलाब.. खा आय क्या ये केरन का कमरा है ये लो ठांक्यू किरन तुम यहां अब समझी तुम जैसे लोग यहां नहीं आएंगे तो और कहां जाएंगे तुम तो हो ही वो आवारा भवरे जो कलियों की तलाश में किसी भी गंदगी में पहुँच सकते हैं मुझे इस रूप में देखकर तुम्ही यकीनन बहुत खुशी हुई होगी कि जिसे पाने के लिए तुमने प्यार और महबत का नाटक रचा था आज सिर्फ चंद खनक्ते सिक्कों के बदले जैसे चाहो उसके जिसन से खिलवार कर सकते हो केरण यह क्या कह रही हो तुम मैं उन लड़कों में से नहीं हूँ जैसा तुम समझ रही हो मैं तुमसे प्यार करता हूँ और मेरा यह प्यार ही मुझे यहां खेंच कर लाया है और एक और बात सुनो, तुमने अपने पिता जी को बचाने के लिए जो कुर्बानी दी है न, वो सब बेकार गई है तुम्हें के तुम्हारी मा और तुम्हारे मामा ने तुम्हारी इस कुर्बानी के साथ विश्वास खात किया है तुम्हें बेचने के बाद वो तुम्हारे पिता जी को मरता हुआ छोड़ना जाने कहां भाग गए? नहीं, यह जूट है लेकिन सच यही है किरन, अगर मैं सही वक्त पर तुम्हारे घर पहुंचके तुम्हारे पिता जी को अस्पताल में ताखिल नहीं करा देता तो शायद वो तम तोड़ते थे तुम सच कह रहे हो जूटा तो मैं उस दिन भी नहीं था जब तुमने मेरे प्यार को फरेब समझा और नहीं आज यकीन नहीं आता तुम्हेरी आँखों में जांक कर देगा तुम्हें हाकीकत मज़र आजाएगा सूरच मुझे माफ कर दो एक शर्ट पर शर्ट? हाँ अगर तुम एक बार फिर से कह दो के मिस्टर अगर तुम समझते हो, मैं तुमसे प्यार करती हूँ तो तुम ठीक समझते हो सज़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़ भुकरा मुखडा है अख बड़ी बड़ी जब खुच पर नजर मेरी पड़ी तो दिल मेरा टोल गया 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 तो दिल मेरा टोल तुझ दिवान वे हगर लगता है, तुझ देखके मैं शर्माई, तुने पप्र जो मेरे कलाई तुझ देखके मैं शर्माई, तुने पप्र जो मेरे कलाई, तो दिल मेरा रॉल गया, तो दिल मेरा रॉल गया चिहुआ की मैँ मैं हिवें तुने परोची शर्माई, तुने अथार मेरे विदेएं तन तुने ब्रॉक है मेरी पलको में आखे तू बसी, जब उंगली तो बाके तू हसी, तो दिल मेरा दोल गया तू दिल मेरा दोल गया बस, चमपा बच गया अरे अभी कहाँ, धंदा बंदोने में दस मिनट बाकी है, कोई नो कोई भावरा तो आ ही जाएगा अगर नहीं आया बस, तो पूनम बच जाएगी उसकी ऐसी तकदीर का हाँ, राजबाबू अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारी कुर्सी सामाल लेता हूँ तुम्ही गाहक बनके चमपा को ढ़ालो और रैश करो तेजा, एक बात हमेशा ध्यान में रखना जब दलाल ग्रहक बनने की कोशिश करता है तो ना दलाल रहता है और ना ग्रहक यह क्या दिल लगी है पूनम दिल लगी नहीं राज, दिल की लगी का हूँ पूनम मैंने तुम्हें कितनी बार कहा है कि मेरे कमरे में मत आया करो तो फिर कहां जाओ राज, एक तुम ही तो हो, जिसके सीने पर सर रखकर मैं दुनिया के सारे घम बुला सकती हूँ और फिर बड़ी मुश्किल से तो यह रात मिली है जिसे हम अपनी मरसी से गुजार सके कुछ तुम अपनी कहो, कुछ मैं अपनी कहूँ और यह ढलती हुई हसीन रात, सुबह की चादर में अपना मुझ चुपा ले पागल मत पनो पूनम, दीवारों के भी कान होते हैं अगर साब जी को पता चल गया न, तो घजब हो जाएगा और तुम तो जानती हो, यहां प्यार करने की सजा मौत होती है मौत मौत का डर, अपनी दिल से निकाल कर, मुझे अपनी सीने से लगा लो राज और उन रातों के जखमों पर महरम लगा दो, जो मैंने कांटों पे गुजारी है मैं तुमें कैसे समझाओं पूनम, देखो, देखो सहब जी के ऐसानों तले में दबा हुआ हूँ तो क्या मैं यह समझू, कि हमारे सपने कभी पूरे नहीं होंगे पूनम, हम पिंजरे में कैद वो पंची हैं, जो खुलकर पर भी नहीं भड़ पड़ा सकते हैं यहां हमारे सपनों को जिंदगी मिलना नामूम्किन है, नामूम्किन है पूनम ओकी राज, अगर तक्दीर में यही है कि हर रात भेड़िये मेरे बदन को नोचते रहे और तुम हर रात अपने बिस्तर में करवटे बदलते रहो, तू यही सही, वाइं, वाइं, ओके इधार उदर भटकने से क्या फाइदा रानी, अगर खाली रात काटे नहीं कटती, तो मैं काट देता हूँ रात काटनी है तो अपनी मा के साथ जाके काट, समझा, बॉस्टर्ण जाओं के रण, लेकिन मैं शाम को फेर रहूँगा, और मैं यहां तब तक आता रहूँगा, जब तक मैं तुम्हें इस दलदल से निकालने ही ले चाता सूरज, तुमसे मिलने के बाद मैं फिर से सपने देखने लग गई हूँ अब मैं तुम्हें खोना नहीं चाहती जाने का वक्त हो गया दोस्त अच्छा के रण अच्छा करूँगी मैं जाओँ मैं इंतिजार करूँगी सूरच अपना ख्याल रखने किरम I love you, I really love you आज तेरी रोने का दिन है नहीं दीदी नहीं यह वो आँसु नहीं है जो आप समझ रही है क्या मतलब? बरबाद होने से पहले ही भगवान ने मेरे पास सूरच को भेज़ दिया सूरच? हाँ दीदी जिसे सबने ग्राहक समझा था वो मेरी आबरू का रक्षक है उसने ना सिर्फ मेरे बाबुजी के जान बचाई बलकि मुझे प्यार की वो दॉलत दी जो सिर्फ नसीफ वालों को ही मिल सकती है देदी अब अगर मेरी इज़त पर जरा से भी आँचाही न तो मैं अपनी जान दे दूँगी नहीं किरन, नहीं ऐसा मत कहो भगवान ज़रूर कोई न कोई रास्ता निकालेगा एक बात है यार दुनिया इधर की उधर हो जाए चाचा की नमाज नहीं छूड़ती ठीक है तो यार, चाचा बड़े नहीं काटमी है सुनिये फूल महल चलोगे फूल महल? मगर उस रास्ते पर तो दंगा हो रहा है बेटा आज तो वहां पहुंचना नामुम्किन है वहां तो लोग एक दूसरे की जान के दुश्मन बने हुए बतानी नफरत का ये खेल कब खत्म हुआ चचा कोई भी टैक्सी ड्रावर फूल महल जाने के लिए तैयार नहीं है मगर मेरा वहां जाना बहुत जरूरी है ऐसा कौँसा जरूरी काम है कि अगर आज तुम नहीं जाओगे तो आस्मान तूट पड़ेगा अब मैं आपको कैसे समझाओं एक मासूम लड़की की जिन्दगी का सवाल है अगर मैं शाम को छे बज़े तक फूल महल नहीं पहुंचा तो उस बिचारी की जिन्दगी तबाह और बरबाद हो जाई मैं उसे बचाना चाहता हूँ चचा मुझे वहां तक पहुचा दीजी प्लीज मेरी मदद कीजे चचा मैं नहीं जानता कैसे लेकिन ठीक है कोशिश करता हूँ शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया शुक्रिया कहकर मुझे शर्मिंदा मत करो बेटा मेरा नम अबदुल्ला है अबदुल्ला का मतलब होता है खुदा का बंदा और मैं खुदा के बंदों की मदद करना अपनी खुशनस से भी समझता हूँ, बैठो, चलिए अब क्या हुगा चता आग को पानी और पत्थर को मुम बना देते हैं हांसले वाले हर दिवार को गिरा देते हैं याली वाली च प्राव वाली कि अ र्राव अ प्राव इंग वाली युवद प्राव लुखर्य बीग में बढ़ मेरे आगे, तुम्हारी मनसिर. तुम्हारी मनसिर. यह लो पैसे हैं. इसके जरुवत नहीं बच्चे, अल्ला तुम्हारा निगेबान है. या खुदा, इसकी मदद करना वासेट, क्या फूल बसंद किया है One minute, one minute Sunday, मुगरा मंदेचे मेली Today is not glad day Today is chumper day गुलाब यह, यह क्या कर रही हो अब किरन कहा है तुम कौन हो? मैं सूरज हूँ मगर गुलाब तो किरन का नाम है अच्छा, तो तुम ही हो किरन के सूरज जी हाँ सूरज, यहाँ का एक उसूल है हरोज फुलो के नाम पर लड़कीयां बदल दी जाती है लड़कीयां बदल दी जाती है? मगर क्यों? ताकि कोई भी कस्टमर बार बार एक ही लड़की के पास जाकर प्यार महबत का नाटिक न रचाए और उस लड़की की दिल में यहां से चले जाने का इरादा न पैदा कर दे तो फिर इसका मतलब है कि आज किरन को किसी और फूल के नाम से पहचाना जाएगा फ्लीज मुझे उसके फूल का नाम बता दीजिए क्योंकर मैंने उससे वादा किया है कि जब तक मेरी सांस में सांस है मैं उसकी इजट पर आंच नहीं आने cái ते रोमत आज किरन के नाम का कोई फूल नहीं है कोई फूल nे भगवान ने हर आउरत को मैने में चार दिन ऐसे दिये है, जब मर्द उसके पास भटक भी नहीं सकता। यानि के मेरी किरन? हाँ, चार दिन तक तो सुरक्षित है, मगर उसके बात कुछ नहीं कह सकती। कौन वहशी उसकी पवित्रता पर दाख लगा जाए। वह नौबत आने से पहले ही मैं किरन को यहां से निकाल ले जाओंगा। यह इतना आसान नहीं है सुरज। प्यार करने वालों के लिए कुछ मुश्किल नहीं। बस मौकी का इंतजार है। अगर वह मौका मैं तुम्हें दू तो? आप? हम, मैं? तो फिर मैं आपका योगकार जिन्दगी भर नहीं भूलूँगा। ठीक है। तो फिर कल रात दो बजे मंदिर के पास किरन का इंतजार करना, ओके? सच दीदी? दीदी? हाँ, अगर मेरी कोई बहन होती न, तो वो बिलकुल आपकी तरह होती। दीदी कहकर, तुमने मेरे कांथे पर बहुत बढ़ा बोज रख दिया है। अब अगर तुम दोनों को मिलाने के लिए, मुझे सारी दुनिया से टक्राना पड़े न, तो मैं टक्रा जाऊंगी। सर, बैंक से सिना। कहिए मैनेजर साब। सूरज ने फिर 50,000 रुपया किया है। क्या। सूरज ने बैंक में से 50,000 रुपया ड्रॉपया किया है। इस टू मच। देखिए, आगे से उसका एक भी चेक आप पास मत कीजिएगा। वो किसा। हाँ, बेटा गाड़ी तयार हो गई। होड़े कर देना चाचा। सलाम अलेकुम चाचा। अरे वालेकुम सलाम साब खेर ये तो है। जी चाचा। कल जिसे आपने बरबादी से बचाने में मेरी मदद की थी। मैं उसे फूल महल की दल्दल से हमेशा के लिए निकालना चाहता हूं। बड़ा नेक ख्याल है तुम्हे कामया भी बख्षे। कभ यादी रात को मेरी सुद्ध पढ़ जाए तो बेजी जख चले आना। अरे भाई दो चाहे तो देना। चाचा। मैं अज रात को ही उसे इस दल्ल से निकालना चाहता हूं। और मुझे आपके मदद की ज़रूरत है। सारा आंगों पर यबदुला तरे साथ है। जाए भी उचाहे। तैंक्यू। जाओ किरन जितनी जल्दी हो सके इन बेडियों के चुंगल से दूर निकल जाओ। देदी कितना अच्छा होता अगर तुम भी यहां से चलती। सबकी तक्तिर एक से नहीं होती किरन। तुम्हारा प्यार इस नर्ग के उस तरफ है। और मेरा प्यार इसी नर्ग में। जाओ किरन। तुम्हारा प्यार तुम्हारा इंतजार कर रहा है। जाओ अगवान तेरी रक्षा करें किरें जाओ वाह चुडिया क्या उडान है क्यों जिनाल राज बावु शहर गए हैं तो मौके का फाइदा उड़ाती है मगर ये मत भूल के तेजा के हुद्वे मजाले एक भी चुडिया यहां चुड़ जाए ख़वर्दार तेजा अगर तुमने किरें को आज रोपने की कोशिश की तो ये पुनम तुम सब पर अमावस की रात बनकर चा जाएगी समझें चौप राण ज्यादा जबान चलाई तो मैं तरी ये रात मौत की रात बना के रख दूँगा अरे चाँ चाँ हमारी दलाली पे पनने वाले भड़े हमें क्या मौत की धंकी दे रहा है हम तो खुद हर रात कफन में करवटी लेते हैं कफन तो मैं तुझे पहना हूंगा पकल लो इसे देजो कबल बेर आखे बने की कोशिश की तो एक एक को पाक के रख दूगी ये तु ठाग आँसे मैं इंसे निपच्ची हूं पकल लो इसे हांके जाने ना पाए पकल लो इसे जाए जाए तुझे कफन पहनने का बड़ा श्चौक है ना तुझे उपर से तो क्या नीचे से भी छेन छोटा कर दूँगा खरचोटा स्टाइल मा ले जा हरामजादी को किरन किरन तुम ठीक को हुना तुरच चल्दी से यहां से निकल चलो तेजा ने मुझे भागते वह देख लिया है चाचा चाचा यही करन है तुम विगर मत करो मेरे बच्चो कश्टियां सब के किनारे पर पहुंच जाती है ना खुदा जिनका नहीं उनका खुदा होता है आव मेरे साथ तुम लोगों को चील के किनारे पहुंचा देता हूँ वहाँ से तुम उस पार चले जाना आव मेरे साथ चलो बपता हो लोग आगे उस टेक्सी का पीछा करो चल्दी चलो और तेज चाचा नजदी का रहा है वो रोको गारी वापसो फे पार्लो पार्लो लॉझा पकर दो लो नियाको! बस, इसमें तो कोई बी रही? चल निकल! बोल्बे हराम जादे, कहां छोड़कर आरां दोनोको? खुदा पर यकीन है, इसलिए जूट नहीं बोलूँगा कि मुझे मालूम नहीं है। लेकिन सच भी नहीं बताऊँगा क्योंकि दो मासूम जिंदिगियों का सवाल है। हमारी तुम्हारी कोई दुश्मनी नहीं है बुढ़े! अगर अपनी जान की आमान चाहता है, तुम दोनों का पता बता दे, मैं तुम्हे छोड़ दूगा। तुम तो छोड़ दोगे। लेकिन मरने के बाद जब खोदा के दर्बार में पहुंचूँगा तो वो कैसे छोड़ेगा। जवाब पूछेगा। कि मौत के दर से दो मासूम जिंदिगियों को दाव पर क्यों लगा दिया। देख बुड़े, मेरे पास ज़्यादा वाक्त नहीं है। जल्दी सुनका पता बता दे वरना। वरना क्या कर लेगा तो, मेरा सर कलम कर देगा। इससे ज़्यादा तेरी आवकात ही क्या है। अगर याद रख। कुलो नफसें जाइकतुलमौत जो इस दुनिया में आया है, उसे एक ना एक दिन लो मौत का मज़ा चखना ही है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं, जिनकी मौत पर जमाना अफसोस करता है। और कुछ तुझ जैसे जलील होते हैं, जिनकी मौत पर कुट्टे भी रोना कवारा नहीं करते। हरामजादे। या अला, या जजरों से खेलने वाले, एक दिन यही खंजर, तन्वार बनकर तेरे सीने के पार होगा। अला। वजर की आसान, वेखता मस्जिद कहीं पास मही है। चल अबुद्रला। नमास तो पड़नी सीने हैं। अचर वुछ से घुछ से घुछ झाजने मेज़ जड़ार छोल बादे लिएמא है आज तक मेरी अनमाज कभी कज़ा नहीं हुरी यह आखरी नमाज अदा करने मेरी मदद कर, मुझे महलत दे करुप नहीं है तके टके में बिकने वाली छिनाल लड़की को भगा कर धंदा खराब करती है एक मासुम को इस नर्क से निकाल कर जो सुख मुझे मिला है न तेजा उसे तेरे हंटर की घाउ कभी कम नहीं कर सकते समझा ओ, देखता हूँ तेरी जवानी का उबाल कब तक इस हंटर की मार सहता है देजा राज बाबू बस, बहुत हो गया मेरे होते हुए ये जोन नहीं हो सकता, समझे राज बाबू, धंदे का हिसाब किताब रखना तुम्हारा काम है गड़बड करने वाली का हिसाब करना तेजा का काम है आज तो इस कमीनी के पर कतर के ही रहूँगा मैं खबरदात देजा अगर अब तुन्हे पूनम पर हाथ उठाया तो मैं तुझे नहीं चोड़गा ये गिदर भपकी किसी और को देना मैं जानता हूँ कि तेरा इस छोगरिया से टांका भिड़ा है मगर आएंदा तुन्हे बीचवानी की जुरत की तो मैं तुझे ऊपर से चेन छोटा कर दूँगा खरचुटा स्टाइमा का इससे पहले मैं तेरे होश्टिकाने लगा दूँगा चलोट देजा साला फूनम को मारता है हरामजाबे मेरी पूनम को मारता है हरा पूनम राज तुमारी प्यार की थंडी आखको जवाला बनते हुए देग कर, आज मुझे एसस हो गया है कि तुम्हारे दिल में, मेरे लिए कितना प्यार है मै तो हमेशा तुमारे साथ हू, पूनम हमेशा लेकिन सहब जी के ऐसानों की बेडियां मुझे तुम्हेरे पास आने से रोका करती थी और आज मैंने वो सारी बेडियां तोड़ दी, तोड़ दी मैंने बस यही सुनने के लिए मैं हर रोज मर मर के जी रही हूं राज अब अगर मुझे मौत भी आ जाया ना, तो कोई घम नहीं, हाँ राज नहीं पुनम नहीं, अब बहुत के बाते मत करो, जिंदगी के बाते करो अब तुम्हें यों घुटगुट कर जेना नहीं पड़ेगा, मैं तुम्हारे सारे सपने साकार कर दूँगा सच राज हाँ, हमारा एक घर होगा, एक संसार होगा हमें कोई जुदा नहीं कर सकता पुनम, कोई जुदा नहीं कर सकता राज, राज हेलो साब जी, दो बुरी खबरे हैं पहली ये कि वो नई लड़की अपने यार के साथ भाग गई है और दूसरी ये, कि राज और पुनम नों दोनों की भागने में मदद की है आप कहें, तो मैं राज को ऊपर से छेन छोटा कर दूँ खरचुटा सालमा नई, मेरे आने का इंतजार करो ठीक है साब जी नई, अब नहीं हम तुम्हारे साब जी है और नहीं तुम्हारे मवादार राज मैं समझा नहीं साब जी मैं समझाता हूँ बववा हरामजादे, प्यार महबबत का न्याटक करता है तू तो आशिक बन बैठा, मगर तेजा आशिकी का भूत उतारना अच्छी तरह जानता है बस तेजा बस बूनम के बारे में मैं और कुछ नहीं सुनना चाहता अबे जा राज को मत मारो, कसूर राज का नहीं, कसूर मेरा है मैंने, मैंने किरन को भगाया था अगर सजा देनी है तो मुझे दो अच्छा है, तो तू ही है सारे फसाद की जड़ तेरी वज्जे से पहली बार यहां से एक लड़की फरार हुई और मेरा वफादार आदमी घद्दारी पर उतराया तुझे तो मैं ऐसी मौत दूँगा जिसकी तेश्चत बरसों तक यहां पर चाही रहेगी पगढ़ लो इने नाई, नाई, छोड़ो मुझे नाई नाई, साबची, नी साबची, उन्हें मेरी जिन्दीगी है, साबची तो जिन्दगी को माउट में बदलते हुए देख नाई, साबची राच हम खुश हुए कि हमारे खिलाएवे नमक ने तुम्हारे खोन में इतनी गर्मे पैदा कर दी कि तुम अपने मालिक पर हाथ उठाने के काबिल हो गए वगर शायद तुम्हें ये नहीं पता कि खून में इतनी कर्मी सिहत के लिए अच्छी नहीं होती, राच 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 नेच नाई नाई राच, मुझे इस तरह चोड़ के मन जाओ, राच राच नेई मैं तुम्हारे सपनों को जिन्देगी देना चाहता था लेकिन लेकिन तक्तीब ने साथ नहीं दिया हो सके तो मुझे माफ कर देना तेरी सजा मौत नहीं है अब तुझे जिन्दा रहना है उस मौत के इंतजार में जो तिल-तिल करके तेरी तरफ बढ़ेगी और तेरी जिन्दगी मौत से भी बत्तर हो जाएगी ये शराफत का धंदा तुझे रास नहीं आया है ना जा उसको भेंग दो बबबर और उसके भूके कुत्तों के आगे तुने मेरे राज को नहीं, मेरे प्यार को मारा है जिल-प्र आओ किरन, बाबुजी, किरन, तू आगे बेटे, कैसे हैं बाबुजी, अच्छा हूं बेटे, बेटे, तुमने जो मुझ पर उपकार किया है, मैं जिन्दी की भर नहीं बूछ सकता, एक उपकार औरकर तू बेटे, मेरी बेटी किरन को अपना लो, ये तो मेरा स्वभाग के होगा बाबुजी, बस आप पहले अच्छे हो जाएए, बेटे, डॉक्टर किराय के मताबिक, दो-तीन महिने, मुझे हॉस्पिटल में रहना पड़ेगा, कहीं जाने आने के सक्त मनाई है, बाबुजी, आप यहां आर इसलिए मैं चाहता हूँ बिटे, तुम दोनों जल से जल शादी कर लो सर, हम दोनों कोट मैरिज करना चाहते हैं स्कूल सर्टिफिकेट या बार से ले आया आप लोग? वो तो नहीं है हमारे पास फिर हमको कोई से बात चलेगा आपको उमर का? सर, मैं बाइस साल का हूँ और यह अठारा साल की बगर उसको प्रूप तो आप लोग को पस नहीं है, इसको यह लोगा, मैरिज डेट पे दो विटनेज भी चाहिए वो भी नहीं है, सॉरी, I can't help you पंचांग के अनुसार, तुम दोनों के लगन का अभी योग नहीं है, कुछ दिन रुकना पड़ेगा पंडी जी अब हम ज्यादा दिन रुक नहीं सकते, छोड़िये पंचांग पंचांग, हमारी शादी करवा दीजे देखो बेटा, तुम लोग ठेरे नए युके लोग, शायद मेरी बातों का विश्वास ना हो, लेकिन मेरा अनुभव कहता है, कि अगर ग्रहमान योग ना हो, तो कुछ ना कुछ अनर्थ होई ही जाता है इसलिए मेरी मानो, फाल गुन सुखल पक्ष की नौई शुकरवार, अर्थात बारा अप्रेल, तिरानुए को, सान्च चार बज़े से पांच बेज़े तक का ही समय अच्छा है, उसके बाद फिर तीन महने तक कोई योग नहीं है सूरच, हमें पंडी जी की बात मान लेनी चाहिए, हो सकता ये ठीक कह रहे हूँ, बड़ी मुश्किल से तो हम मिले हैं, अब हम फिर से बिचरना नहीं चाहते ठीक है, पंडी जी, आप उस दिन सारी तैयारी रखिएगा, हम ठीक समय पर पहुंचाएगे अच्छा बेटा, खुश रहूँ अच्छा किरन, सुबह मुझे जल्दी उठा देना, ओके जो पहले उठेगा वो दुसरे को उठा देगा, बट, नो टच, नो साउंड यार ये क्या बात हुई? बस यही बात हुई, समझे, अब चुप चुप सोजाओ अच्छा बबा किरन जो पहले उठेगा वो दुसरे को उठा देगा, बट, no touch, no sound कि अजए हुआ वफब्ड़ कि अजए पहला कि अजए कि ख़ा अभव यह तुमने क्या किया, मुझे ठाई लग जाती तो नौ बजने वाले थे, तुम्हे उठाना था के नहीं? और तुम्हेरे तो कहा था, no touch, no sound ना तुम्हें touch किया और ना कोई आवाज दे क्यों? कैसा लगा मेरो उठाने का style? बहुत अच्छा लगा, साही नीन खराब कर दी तुम्हें और यार किरण, किरण गुज्सा छोड़ो और मेरी बात सुनो अब मैं काम पे जा रहा हूँ, तुम शाम को वही पर आ जाना क्यों? क्यों, आज पहली तारीख है, तंखा मिलने वाली है, तंखा नाम अनेव नाम कलवा नाम हमरे नाहीं हमरे घर वाले का पगार लेवे किवासे आये हैं बाबुजी तो कहा है वो बुला उसे? वो तो बेवरा पी के न जाने कौन सी कटर में पड़ा हुई है अच्छा बाबा नाम तो होगा उसका राम राम पाबुजी कौनो इस्तरी अपने मर्द का नाम लेकी पुकारे है लिखके दे दे थे लिखके? तो तुम लिखना पढ़ना जानती हो? मैट्रिक पास है मैट्रिक पास मैट्रिक पास? और एक जाहिल गवार के पल्ले पड़ गई? इस सब नसीब का खेल है भाबुजी वरना आमीर खान और कोविंदा जैसे हीरो हम पर मरत रहे वैसे आप भी बहुत चग लेती हैं भाबुजी तन एक पहले मिल गए होते तो देखो यह बखवास बंद करो और अपने पती का नाम लिखो यहाँ पर सूरज अच्छा तो उसका नाम सूरज है पदमाश इदरा पाकी की तनकाबाद में हम तो है पागल प्रेमी हम कुछ भी कर सकते हैं अच्छा पागल प्रेमी हम कुछ भी कर सकते हैं कर सकते हैं, एक दूझे की चाहत में, हम हसके मर सकते हैं हम तो है पागल प्रेमी, हम कुछ भी कर सकते हैं हम तो है पागल प्रेमी, हम कुछ भी कर सकते हैं इस दूझे की चाहत में, हम हसके मर सकते हैं हम तो है पागल प्रेमी कर सकते हैं आदी है तूफा है हम है हवाओं के जो चुए आदी है तूफा है हम है हवाओं के जो चुए कुलपत की राहों में कैसे कोई हम को रोकी जो शमा के जान देदे हम है वो परवाने भूले गाना अब जमाना प्यार की अफसाने हम तो है पागल प्रेमी हम कुछ भी कर सकते हैं तिक दूजे की चाहत में हम हसके मर सकते हैं हम तो है पागल प्रेमी प्रेमी जमा प्रेमी लुट आ तेरी सांसों से सांसों की खुशबू चुराए हो जाए हादों में दुनिया को हम्भूल जाए आ तेरी सांसों से सांसों की खुशबू चुराए हो जाए हादों में दुनिया को हम भूल जाए एक पल भी दूर जाके चैन अपना आए हम तो है पागल प्रेमी हम कुछ भी कर सकते हैं हम तो है पागल प्रेमी हम कुछ भी कर सकते हैं एक दूजे की चाहत में एक दूजे की चाहत में हम हसके मर सकते हैं हम तो है पागल प्रेमी जूले पर बैठोगी सुनो यह लो पैसे इसे बैठने दो सूराज जूला क्यों रोक दिया तुम आराम से आसमान पर बैठी रहो तब तक मैं तुम्हारे खाने के लिए कुछ लेकर आता हूं ओके नीचे आउंगी तब बताऊंगी आता हूं कर दो कर दो बस कर तक यह उन्मार मारे फिरेंगे इतनी बड़ी बंबई में उन्हें कहां डूड़ेंगे अब है जानता हो कि बंबई अब बहुत बड़ी है मगर मेरा इरादा वही कोई छोटा नहीं है एक एक गली चान मारूंगा मगर उसे ढूंकरी रहूंगा समझा तुमारा इरादा तो आजमान से भी हूं अब यह उपर याड़का रहेगा या आगे भी कुछ बोलेगा उप बद देखो अब बगाओई बगाओवाँ बगाओई बगाओबगई कर secreब कर दोट कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो Himbelle Firas! पुच्छ नहीं वरत में मसा आ गया ला, कैसा चक्मार यह उन लोगो? किरस, भाग! तेजा के चक्रवियों से निकलना बहुत कठिन है भववा सुराज है तुझे तो मैं आड़े पर ठीक करूँगा सुराज, सुराज तुझे तो अभी उपर से छेन छोटा कर दूँगा खर्चुता स्टाहिमा कौन है भे तू? इस इलागे का बेताज बादशा बादल जो मजलूमों पर प्यार बनकर बरसता है और तुझ जैसे हरामजादों पर बिजली बनकर तूटता है अगर तू बादल है तो हम भी पहाड है पहाड से टकराएगा पानी पानी हो जाएगा पहाड़ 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 तूब पहाड़ बादल ज्아ब जाब पहाभ यॉक जहाड़ पहाड़ जहाड़ पहाड़ टök पहाड़ झाल झाल कर दो वा एंट खिर दिए पर लाव पर एंट बड़ वा एंट अरे भाग गया साला, अरे शुकर कर पोलिस आ गई, वरना तेरे सितारे गर्दिश में आ जाते हून? आया? भाया, आख की आँखों में आसू इस सख्म को बांद के तुने मुझे मेरी बेहन मीनू की याद दिना थी इसी कलाए पर कभी वो मुझे राख ही बांदा करती थी बस गोडिया, लड़का पसंद आता ही, मैं तारिक वकी करके आऊँगा, फिर ये सारी बस्ती देखेगी अपनी बहन की डोली में के शान से विदा करता हूँ अच्छा ही ये पता है, आते हुए मैं तेरे लिए क्या लाओ? कुछ नहीं भाया, बस आप आजाए अरे मैं तो आई जाओंगा, लेकिन तेरे कुड़े की फोटो के साथ अच्छा बया, अब जाए न, जाओ न अरे इस इतनी जल्दी है के दक्ये देकर निकाल रही है हेलो बेटा, इसी बात पर मुँ मिठा करू बहुत बहुत धन्यवाद, मैं चाहूंगा के आप उसे इस घर की बहु नहीं, बेटी समशे तुम चिंता मत करो बेटे, तुम्हारी बहन राज करेगी इस घर में धन्यवाद माजी, आज आपने बेरे कांदे से बहुत भारी बोजु उतार दिया अच्छे जलता हूंए, बिल्कुल फिकर नहीं करता हूं नमस्का लगता है भही आगे लगती छोड़ो मुझे नई, नई चोड़ो मुझे चोड़ो मुझे नई, नई मुझे छोड़ो नई भशकार राव, राव क्या बात आज तुम बहुत खुशी ने रा रहा हूं बस बंडी जी खुशी की तो बात है मीनू का रिष्टा जो पक्का करका है हो अच्छा वो तो ठीक है बेटा लेकिन दहिश कितना तय हुआ है अरे दहिश के नाम पर तो फूटी कोडी नहीं मांग रहे लड़के वाले कहते है कि तुम्हारे बहन साक्षात लक्ष्मी है लक्ष्मी मीनू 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 क्या हुआ मीनू मैं किसी को दिखाने लाइक यहाँ में कौन दा हो क्या नाम लगा उसका मैं उस भेडी का नम नहीं जानती भाया एक दो बार रास्ते में उसने मुझे चेड़ने की कोशिश की तब तब मैंने उसे थपड़वारा था मगर आज आज उसे मौका पागर आज नहीं ऐसा नहीं हो सकता मेनू मेनू बज़े बता उसे पैच्छा मुना कैसे समय है उसके बाहे हाथ के कलाहे पर नाल भाले का नाग निशान नहीं होज़े चोड़केर मत्चा मेनू अवी तो अवी तो नहीं नहीं मजी तोली नहीं जोजी मेनू मेरी मैं तेरे मेरा कैसे रह सकूँगा मेनू मेरा नहीं जी सकूँगा मैं अकेला हो जाओगा खराम साथे मैं तरे टुक्रे टुक्रे करतूगा नहीं जोड़ूगा तुदे और तब से मेरी जिंदगी का एकी मकसद है उसनाग की तलाश भाया मैं ये तो नहीं कह सकती कि मैं मीनू बेहन की जगा ले सकती हूँ अगर मैं ये जरूर कहूँगी कि आप चाहें तो मुझे भी बेहन कह सकते हैं भाई साब आपने आज फरिष्टे की तरह आके हमारी मदद की है मैं आपका ये उपकार सिंदगी भर नहीं भूलूगा अरे दोस्त भाई भी कभी अपनी बेहन पर उपकार करता है हां देखो आज भी इसी बहाने भगवान ने मुझे एक प्यारी सी बहन दे दी एक बहन तो खो चुकाऊं अब इससे कभे नहीं खोने दूगा मेरी कभी भी ज़रूर पड़े न तो अगले मोड़ पर मेरा गराज है बादल गराज याद करना मुझे गसम शमशान की प्यार का ये भी एक अंदास है तेरी जवानी ने तो हम सब की थकान मिटा दी है मगर तूं क्यों मनने पर तुली है एशकर खापी कर एशकर और हमें भी एशकर आती रह रानी बनाके रकूंगा तुझे रानी एए खना लगाई से मैं मरूंगी नहीं राज मैं मरूंगी नहीं अब तो मुझे उस वक्त तक जिन्दा रहना है जब तक उस पापी दरिंदे को उसके अंजाम तक न पहुचा दू चाहे उसके लिए मुझे कोई भी कुर्बानी देनी पर मैं कुछ ने जानता पपर दुबाई की पार्डी डिलिर लेली नी तयार है और तुम कहरे हो कि लड़के का मर रही है उनका इंतजाम करना तुम्हारा काम है यह हमारे पर्मनेंट ग्रहक है यह किसी भी तरह हमारे हाथ से जाने नहीं चाहिए ठीक है काम हो जाएगा पढ़ो सूरज प्लस किरन मेरी महपत मेरा नसीबा क्यों कैसा लगा तुम मुझे बहुत प्यार करती हो बहुत बहुत मतलब कितना भी कितना ओ कमार ना आओ किरन ये क्या पागलपन है कैसी के कपड़े खराब हो जाएगे तुम्हारे बदन पर जितना रबस्ट्राम पाएग train क्या बच्पना है ये चुप चाप खड़े रहो, अगर तुम हिले ना, तो एक रबस्टाफ खराब हो जाएगा, यानि तुम्हारी मुहपत एक बार कम हो जाएगी तुम नहीं मानोगी ना, अच्छा लगा लो, ये लो चलो मुडो अरे, बस हो गई तसली, आप गिंती हूँ अरे यार, तुम्हारे गिनने में मेरी बस छूट जाएगी, और तुम तो जानती हो मुझे कितना जरूरी टेंटर पास कराने, मेरा बॉस मुझे जान से मार देगा सालन, निकाल देगा मुझे नौकरी से मैच अपकरा अरे यार, हम गेटिंग लेट, एक काम करते हैं, मेरे आने के बाद जितना गिनना है, जी भर के गिन लेना तब तक तो मिट जाएगा अरे कैसे मिटने दूगा स्वीठाट, तुम्हारे प्यार की निशानी है दिल से लगा के रखूँगा सेच और क्या चल्दी आजाना, ज्यादा इंतिजार मत कराना यूं गया, यूं आया, ओके सूरच, याद है न, अगले शुकरवार को हमारी शादी है, उससे पहले आ जाओगे न अरे पागल, दुनिया इदर की उदर हो जाए लेकिन मैं 11 इप्रिल की सुबे को यहां हाजिर हो जाओगा अब मैं जाओ, मेरी बस चूट जाएगी अरे चला चला जल्दी करा बस चूट रही है, जल्दी करा अरे जल्दी चल्ड़ा भाई अरे मेरी बस चूट रही है, यह लीजी आपके पैसे ओ भाई साब, ओ बस वाले भाई साब ओ टटू, लोकानू, उनके टकानों तक ले जाना ही अपना काम है अगे भाई गुरु दी किर्पा राइवर, बस धीरे चलाओं मैं में मेकाप कर रही हूँ अच्छा माता जी माता जी, मा होगी तेरी घर वाली मैं तेरी को मा जैसी लगती हूँ अरे, मेरी उमर ही क्या है? बस 20 के उपर एक कुछ परवान नहीं सरकार जमाना दुश्मन है मेरी उमर है 21 सार जमाना दुश्मन है अरे, मैं तेरी मासा मान हूँ तु मेरा क्या करेगा? आ, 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 आ चल तेरी बेटी को छोड़ दो, बेटा अगले मेरे इसके शादी है शादी तो इसकी अब दुबाई में होगी चल अरे, तु भी चल सानहाल सरदार जी आप बस चाट कीजिए मैं पीछे से बस पर चाँ साथ acontec तो गॉट प्राम साथे, बहुत भीर बनता है तू मैं तुझे तेरी भीरता के नम देही देता हूँ पदर ये मेरा शिकार है अगर इसे मार दोगे तो हमें उस लड़की का पता कौन बताएगा जिसे ही हमारे अड़े से भागा कर लेगा था सूरज पिलस किरन मेरी महबबत मेरा नसीबा वा, महबबत का क्या नए स्टाइल है मागर एक कमी रह गई बबुआ फुल स्टाप की वो हम लगाए देते हैं खरचुट्टा स्टाइल मा क्या तेजा तू मेरे टुकडे टुकडे भी कर देना तू भी मैं तुझे नहीं बताऊगा बबुआ नहीं बताऊगा सा हरामी मरे थे तो एक तेजा पैदा हुआ था तू तो क्या तेजा मुर्दों की भी जबान खुलवाना जानता है लाके मोडे बता वो लॉंडिया कहा है तेजा मैं तुझे नहीं बताऊगा नहीं बताऊगा मैं तुझे लगता है सीधी उगली घी नहीं निकलेगा साबसी से पाउंड पर बात हो गई है वो आ रहे है ले बेटा अब आ रहा है तेरा बाप वो ही तरी जबान खुलवाएगा उदारो हरामजादे को नीचे कुछ बताए कुट्टे के पिले ने किसी महा हरामी के अउलाद लगता है आये चलो वो रहा यह है आपकी आन आपकी शान आपकी इज़त इसी के बल पे आप अपनी मर्यादा की दुआई दिया करते थे डैड वही लोग जिनकी नजरें आपके सामने जमीन से उपर नहीं उठती थी आज मुझसे पूछेंगे कि कैसे बाप के बेटे हो तुम जो मासूम लड़कियों की इज़त का सौदागर है उनकी तबाही और उनकी बर्बादी का जिम्मेदार है मुझे तो गीन आ रही है यह सोचकर कि मेरे जिसम में जो खून बहरा है वो मेहनत की खेती का नहीं बलकि जिसमों की तलाली से उगने आश्त कर सकता हूँ लेकिन अपने धंदे पर आच नहीं है आखरी बार पूछता हूँ बता कहा है वो लड़कियों इस दिल में है डैड इस दिल में है अच्छा तो उसको अपने दिल में ही बिठा के रखो क्योंकि अगर तुमने उस कोठे वाली को अपने दिल से निकाल कर इस घर में बिठाने की या बसाने की हिम्मत की तो मैं उसको ऐसी भायानक मौत दूंगा कि एक बार तो मौत भी काम उठेगी डैड उसे कोठे पर बिठाने के जिम्मेदार भी आप ही है अच्छा हुआ भगवान ने आपको कोई बेटी नहीं दी वरना शायद आप उसे भी कोठे पर बिठाके उसकी दलाली खाते शाद कान खोल कर सुन ले लड़के तीरी शादी होगी तो सिर्फ पिंगी के साथ रामलाल ले जाव इस लड़के को और बंद कर दो कमरे में आप मुझे इस घर में बंद तो कर सकते हैं लेकिन किरन को आप मेरे दिल से नहीं निकाल सकते हैं उस्ताद शवाब भी है और कवाब भी है बस कमी है तो उस्ताद सिर्फ इस शवाब की है अरे शवाब होता तो जंगल में मंगल हो जाता बजन आयाता बोस क्या सूचती है पुनम इससे अच्छा मौका भागने का फिर नहीं मिलेगा मौका भागने का फिर नहीं मिलेगा मौका भागने का फिर नहीं मिलेगा मौका भागने का पुछो जायां प्या है रणा मौका भागने का फिर नहीं मिलेगा है तरहा है कि लेन बदिवास ने। जिरे जिरे होले होले दिल पे अजर करे शे कोई ना इसके कैसी पीखे बेखो ये है कैसी इसका नहीं है जवाँ नाम इसका है शराः नाम इसका है शराः जाम इसका है शराः कभी कही किसी के जो लग से लग जाए सारे उमर किसके बेना जैन वो ना पाए कभी कही किसी के जो लग से लग जाए सारे उमर किसके बेना जैन वो ना पाए जीते जाओ जीने वालों पीते जाओ पीने वालों संझो ना किसका खनाव नाम इसका अरे नाम इसका है शराः नाम इसका है शराः पूतर में बंद है जब को पसंद है पूछो तरा क्या है जनाव नाम इसका है शराः अरे नाम इसका है शराः गसंद शंशान की पबबर अभी होश में है तू क्या समझती है? मैं तुझे यहांसे भागने दूगा मुझे आज कोई ने रोक सकता कोई नहीं? नहीं! जाला जाला समझ मैं नहींता बापने बैटे को क्यों बंद किया है? बादा जालिन बाप है अप लोग यहां क्या कर रहे है? चाविदो, आप लोग जाए यहां से. क्या यार सूरज, कहा हो तुम? तुम्हें देखने के लिए तो आखें तरस गई थी. जानते हो, बहुत चल्दी अंकल और मम्मी हमारी शादी करने वाले हैं. रेले सूरज, आप सो लकी, जो मुझे तुम्हारा प्यार नसीब हुआ है. देखो, पिंकी, हम बचपन से एक दूसरे को जानते हैं. साथ खेले हैं, साथ बड़े हुए हैं. इसलिए मैं तुम्हें धोके में नहीं रखना चाहता. शायद मेरी किसी बात से तुम्हें ऐसा लगा हूँ कि मैं तुमसे मुहबत करता हूँ. मगर यह सच नहीं है, पिंकी. मैंने हमेशा तुम्हें एक दोस्त की नजर से देखा है. इसके आगे कुछ भी नहीं. क्या? हाँ, पिंकी. मैं तुमसे प्यार नहीं करता. मैं केरन से प्यार करता हूँ. नहीं, सुरज नहीं. तुम बहुत अच्छी लड़की हो, मगर दिल पर तो किसी का जोर नहीं न? और मेरा दिल तो सिर्फ यही जानता है, कि जीना भी केरन के साथ, और मरना भी उसी के साथ. यह मैं क्या सुन रही हूँ, भाई साब? सुरज पिंकी से नहीं, बलकि किरन नाम की किसी लड़की से शादी करना चाता है? देखे भाई साब, पिंकी मेरी एक लौती बेटी है, और मैंने सिर्फ उसकी खुशी के लिए, आपको वो पूना वाली फैक्ट्री और पचास लाक रुपे दिया है. बेहन जी, आप खामखा परेशान हो रही है, आपने अपना कमिट्मेंट पूरा कर दिया है, अब सूरज तो क्या दुनिया की कोई ताकत मेरा फैसला नहीं बदल सकती है, अब जाएए, शादी की तैयारियां कीजिए. अरे बागल, दुनिया इधर की उधर हो जाए, लेकिन मैं 11 इप्रिल की सुबह को यहां हाजिर हो जाओंगा. कि वहाएए, जाएए... कि वहाएए़ झाल. कि वहाएएबगाद की वहाएएवाए़ भी जारे पाल. वहाएबगाएवाएए. हग काई था हुग तॉ आखा नगा कि अ न्यू आज़ को अ यूटर वर रिख व्याद यूट यू कि न कर राफ यूट यूट यूटर रह यूट व्यूट हाए अहां देखिए, वहाँ किरन जी होंगी, उनको बलाईए, जी, किरन जी आपका फोन है, हलो, हलो किरन, हलो सुरण, तुम कहां से बोल रहे हो, किरन वक्त नहीं है, तुम एक काम करो, जल्दी से अंबे मंदिर पहुंचो, सुरण सब ठीक तो है न, बाकी बाते मिलने पर ऑुकी आँ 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 पुणा आँ आँ आँ, आँ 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 अँड़ाए, आँ आँड़ाए इपने बाग, जो! बादल मया! बादल मया! बादल ो देशे कर देशें साय को, आज यशी खूं चे रंगाई कर दे ताहूं जलो शक्राइव आपी जह जह जहों, जहों जहों फे जह जह जहाँ जहाँ बड़े लेख़े लेख लेख़े! आयाँ! बड़े बड़े! बास मारखा गया ना मत तलता हूँ बास अब डरने की कोई बात ने किरन वो कमीन आप तो नर्क पहुंच गया सूरज मंदिर की पास मेरा इंतजार कर रहा होगा भाया पंडी जी ने कहा था कि अगर आद चार और पांच की बीशादी नहीं हुई तो फिर जल्दी कोई महुरत नहीं निकलेगा फिक्र मत करो बेहन बादल तुम्हें महुरत खत्म होने से पहले पहुचा देगा आज तुम दोनों के शादी होके रहेगी चलो मेरे साथ बादल भई या आप बातों का वक्त नहीं है सुरज सुरज अगर बहन के माते पर सिंदूर देखने के लिए एक भाय का थोड़ा बहुत खून बहजा है तो कौन सी बड़ी बात है आओ पंडी जी शादी शुरू किजी ये शादी नहीं हो सकते ये शादी होके रहेगी इस भाई के होते वे देखता हूं कौन माई का लाल ये शादी रोक सकता है हमोश शादी तो होगी मेरे बेटे की मगर इसके साथ उसको ठेवाली के साथ नहीं सिट मेरी बेहन के खिलाव एक लफ भी बुला तो जबान जबड़े समय दुखाड़ का भेक दूगा और तुम लोग भी कान खोल के सुन लो किसी ने दखल अन्दाजी की तो अंजाम ठीक नहीं होगा समझे तुम अपने अंजाम की फिकर करो पगहलो रामजादे को सेट जिनके इरादे फौलाद के होते हो इन खिलोनों से नहीं घबराते शरावत से फेरे हो जाने दे वर्रा तेरी शैतानी खोपड़ी की धज्यां उळा दूगा बने जी शादी करसं बूरी कीजिए तेजा तुज जिन्दा है मात को भी कि मार सका है जो तू मारेगा तू मेरी नाथ कटवाना चाहता था समाज में नहीं जाओ इस दूगी का नहीं तुझे शादी करने का बड़ा शौक है न तुल्हिया चल तुझे सुराग रात के ऐसी रिहस्ल कराता हूँ के दुबारा दुल्हन बनने का खाफ नहीं देखेगी चल तुझे जाओ लगल तूरोंख झाद देखेगी स bers Québec जाद लगवोंगी स करसूँतुया जादेज नहीं तूप तूद लगल अरू हमसा पूब तुझे अजादखेगी। कि खखण बसुझे दुझे वादेगी ह। पर लगाप हे चलोंगे मुँ़ला इंफ झाल mesफ हम फपट हुआ हुआ! खुआ हुआ हुआ। किंकी! पिंकी, पिंकी, ये क्या किया तुमने, कोच नहीं होगा तुमको I love you, सूरज पिंकी, पिंकी पिंकी भाई हाद निकलाई पर, नाल माले का नाल नाल माम साथे, मेही बेहन मीनो के गातल, तुझे में जिनदा नहीं चुरूगा जिनदा नहीं चुरूगा जिनदा नहीं चुरूगा है yeah ma एक दिन यही खंजर तन्वार बनकर तेरे सीने के पार होगा भाया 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 अरे तुम्हारा मा भैवान हो चुका है जाओ भाया कहतो जाओ नहीं भाया हम अपको इसी हालत में सोड़के नहीं जा सकते हैं तुम्हे तुम्हे मेरी के समय जाओ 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 आओ में चाओ काओ काओ भगी काओ काओ भगी काओ काओ में चारों तरफ तेरी अपनी ही लगाई हुई आग च्वाला मुखी बनकर खड़ी है आरत को कमजोर मत समझना परसो तुने हमारे अर्मानों की चिता जलाई है और आज आज हम तेरी चिता जलाएंगे आर अर पस्मार का तेरी जलाएंगे ढिर दे खार का ईभाई ए मुँ भी आज आए मेरे जाने का वक्त आगया शुज़च मैं जीते जी मीनों के सपने चाकार नहीं कर सका अब दोनों को वלא को देवल को देवलै को चाना नल्इ बाया हुई बाया बाया दीदी, सब लड़के आज़ाद हो गई, सिर्फ एक कैदी बाकी रह गया है क्या इसकी तक्दीर में खुला आजमा नहीं है दीदी? नहीं सूरज, पिंजरे में रहने वालों का दर्द मैं खूब जानती हूँ लाओ, लाओ उसे आज़ाद करते हैं क्योंकि आज़ादी पर सबका अधिकार है पागल, दीवाना, आशिक, आवारा मैं तेरे लिए कवारा हूँ ता तेरी सांसों से, सांसों की खुश्बु चुराए हम हो जाए, आदों में दुनिया को हम बूल जाए एक पल भी दूर जाके, चैन अपना आए विद्दे की सरे यूही अपना प्यार बढ़ता जाए झाल